पढ़ाई की कोई भी स्टेज हो लेकिन जो हमारा माइंड है जिसे हम मस्तिश्क बोलते हैं जिसके सहारे हम इस दुनिया को जीतते हैं कभी-कभी वह चलना छोड़ देता है समझ नहीं आता कि क्या पढ़ें क्या नहीं पढ़ें पढ़ा है तो याद क्यू नहीं है किसी भी क्लैस में हो आप चाई graduation कर रहे हैं चाई post graduation कर रहे हैं चाई doctorate कर रहे हैं चाई आप 12th standard का exam दे रहे हैं माइंड आपके साथ balance में रहना जरूरी है जब पढ़ने बैठते हैं तब दुनिया भर की बाते याद आती है कुई movie देखी वो याद आती है मैं कुछ चोटे चोटे टिप्स दे रहा हूँ जो आप अजमाए अजमाना ही नहीं अजमा के पूरी जिंदगी आप अपनी लाइफ में ले करके चलिए अपनी फैमिली में भी आप उसे बता सकते हैं आपका रूम अगर नॉर्थ वेस्ट की डिरेक्शन में आता है जिसमें आप बैठके स्टडी करते हैं या ओवरॉल अपने केरियर को आगे एक्सपैंड करते हैं तो यह रूम आपकी स्टडी के लिए किसी भी लेवल की स्टडी के लिए बिलकुल भी अच्छा नहीं है कई बारी लोग बोलते हैं कि नॉर्थ वेस्ट के रूम में आगर आप बैठके पढ़ते हैं तो विदेश जाने का मुखा मिलेगा ऐसा बिलकुल भी नहीं है विदेश जाने का मुखा तब मिलेगा जब नॉर्थ वेस्ट ठीक से मैनेजड होगा अभी आप North-West के रूम में हैं अगर तो North-West के रूम में प्योर वाइट कलर करना है आपको प्योर वाइट कलर North-West के अंदर उस दिशा को बैलनस कर देगा और आपका माइन फोकस होने लगेगा वाइट एगेट स्टोन्स आपको रखने है पांच की गिनती में यह भी आपको बहुत सपोर्ट करेगा उसके बाद आपको कुछ भी अगर समझ नहीं आ रहा आप मन करता ही नहीं है स्टडी करने का तो क्या कीजिए इस्ट की तरफ फेस कीजिए सूरे उदे की तरफ फेस करना है आपको और ग्यान मुद्रा का परियोग करना है ग्यान मुद्रा बहुत ही अच्छी मुद्रा मानी जाती है लेकिन फेस आपका इस्ट होना चाहिए लकडी की कुरसी पर बैठना है या आपको जमीन के उपर मैट लगा के बैठना है 10-15 मिनिट अगर आप ग्यान मुद्रा में बैठेंगे तो आपका माइंड सेटल हो जाएगा ऐसे सेटल होगा जो बिलकुल कोई भी वेज नहीं होगी और उस सोच में उस अवस्था में आप बहुत ही अच्छा मन और माइंड फोकस कर सकते हैं इस तरीके से लगाई जाती है इंडेक्स फिंगर और थंब फिंगर को जोइन करें और दोनों हातों को अपनी थाइस के ओपर रिलाक्स कर सकते हैं अगर आप सिटिंग पोस्चर में हैं चेर पे बैठे हैं अधरवाइस घुटनों के उपर रख सकते हैं तो इस मुद्रा में आपको बैठना है अगर माइंड मूव करें उसे करने दीजे लेकिन धीरे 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 आपका माइंड सेटल हो जाएगा बॉड़ी अगर म नहीं करती बैठने के लिए तब भी आप इसे अलाओ करें मूव करें जितना बॉड़ी को रिजिड और स्टिफ करेंगे उतना आपके साथ ट्रबल आती जाएगी इसके बाद हम बात करते हैं कुछ डिसीजन्स लेने होते हैं आपको स्टडीज के लिए कि क्या स्टडी चूज करना है, केरियर कॉंसलिंग लेनी है या आपको कुछ ट्यूशन्स लेनी है और ओफर ऑल कुछ भी सब्जिक्ट चूज करना है उस दिन की स्टडी के लिए तो नौर्थ की दिशा पढ़ने के लिए ओफर ऑल स्टडी से रिलेटिड बाते करने के लिए बहुत ही आने जा रहुआ इशान की क्रिपा, भगवान शिव का नाम इशान भी माना जाता है, तो इशान कोण में नॉर्थ ईस्ट के कोण में आप तिलक रखें, चंदन का तिलक बदा करके रखें, चंदन का गीला तिलक बदा सकते हैं, लेकिन घिसा हुआ चंदन होना चाहिए, जो नॉर्मल चंदन का तिलक मार्केट में मिलता है, वह तिलक नहीं होता, चंदन को घिस करके आप at least 48 hours तक North East में रखें, तांबे में रखें ज्यादा अच्छा है, इसे आप ring finger से ले करके अपने ब्रोज के बीच में तिलक लगाएं, करते ही आपका mind settle होने लगेगा और बहुत ही fast चलने लगेगा, जितनी भी crap चीजे हैं, यानि कि जो छोटी मोटी चीजे आपको परेशान करती हैं, वह हट जाएंगी और आपकी life बहुत ही smooth चलेगी studies को लेकर के, और overall career development भी होगी.